Hello great future teachers, this is utkrisht upadhyay. हम बात कर रहे थे लास्ट session में language development के बारे में। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि हमने क्या-क्या चीज़ें पढ़ ली थी और फिर उसके बाद ये जानेंगे कि इस session में हम क्या-क्या, किन-किन चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो इससे पहले का जो session था session 1, उसमें हमने what is language जाना था कि लैंग्वेज क्या है, उसकी डेफिनेशन वगैरह पढ़ी थी, लैंग्वेज के कुछ, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में जाना था, ठीक है, जो कि डायरेक्टली एग्जाम में पूछे गए हुए हैं। लास्ट ईयर्स उठाकर आप देखेंगे तो इनके क्वेश्चंस भी हमने प्रैक्टिस किए थे, साथ में characteristics of language हमने जानी थी, और जो PYQs थे जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम के लिए, PYQs, वो हमने लास्ट session में डिस्कस किए थे कुछ जो उस टॉपिक से रिलेटेड थे, ठीक है। इतनी चीज़ें हमने लास्ट session में की थी। तो ये जो session है ये है acquisition एंड learning. इस session का जो टॉपिक है वो है acquisition एंड learning. यहाँ पर आप थंबनेल में देख रहे होंगे हम क्या-क्या चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। acquisition क्या है, learning क्या है, दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है, उसके बाद Noam Chomsky क्या कहते हैं language learning के बारे में, उनके क्या व्यूज थे, और universal grammar का क्या कॉन्सेप्ट है, और इसके साथ-साथ PYQs। एक चीज़ आप ध्यान में रखिए, जो आपका एग्जाम होने वाला है CTET का दिसंबर में, उसके लिए PYQs का एक बहुत अहम रोल है। PYQs बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अगर आप करके जाते हैं तो आपके एश्योर्ड नंबर आने वाले हैं। अभी जो मॉक टेस्ट आया हुआ है साइट पे, उसको अगर आपने लगा लिया होगा तो आपको अंदाज़ा हो चुका होगा कि पिछला कि-, अ, पिछला जो भी क्वेश्चंस हैं PYQs में आए हुए वो कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम के लिए। तो इसी के साथ हम चलिए शुरू करते हैं आज का topic acquisition एंड learning. ये देखिए CTET का जो अभी लेटेस्ट सिलेबस आया है दिसंबर 2021 के एग्जाम के लिए, उसमें भी आपको मैं यहाँ पर दिखा दूं कि लैंग्वेज 1 हो चाहे और या फिर चाहे लैंग्वेज 2, दोनों के ही pedagogy सेक्शन में learning and acquisition topic है। That is very important topic, ये आपको बहुत ध्यान से समझना चाहिए। और इससे आगे जो डिस्कस करने वाले हैं principles of language teaching, वो भी टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इसलिए इनसे मतलब एक, एक दो क्वेश्चंस आपको देखने को मिलने ही मिलने हैं एग्जाम में, ठीक है, learning and acquisition से। तो इसी के साथ चलिए शुरू करते हैं। acquisition होता क्या है? acquisition का मतलब है अर्जन, ठीक है, हिंदी में अगर इसकी बात करते हैं तो इसका मतलब होता है अर्जन, यानी कुछ अर्जित करना, या, अ, इंग्लिश में कहें तो take over, act of obtaining something. तो acquisition refers to an early stage of learning process, मतलब acquisition भी एक लर्निंग प्रोसेस है, बट ये कब होती है? अर्ली स्टेज पे, यानी जो, अ, बच्चों का जब शुरुआती जो दौर होता है, अ, लर्निंग का, उस दौरान की जो लर्निंग प्रोसेस होती है उसको हम acquisition कहते हैं। उसमें होता क्या है कि बच्चा जो भी चीज़ें अपने आसपास एनवायरनमेंट में पाता है, जो भी स्टिमुलस उसके एनवायरनमेंट में प्रेजेंट होता है, वो उसी को एक्वायर कर लेता है, ठीक है।
जैसे अगर हम एक, यहाँ पर हम अभी नॉर्मल सेंस में बात कर रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। जैसे अगर आप देख रहे हैं इमेज में जो छोटे बच्चे होते हैं अपनी अगर मम, मम्मी को मेकअप करते हुए देख रहे हैं तो फिर वो भी वही चीज़ कॉपी करने लगते हैं कि बाहर भाई मम्मी लिपस्टिक लगा रही थी, फिर मम्मी बाहर गई और बच्चे ने पूरा मुँह लिपस्टिक से लाल कर दिया। या फिर शेविंग करने वाला एक एग्जाम्पल आप याद कर सकते हैं कि फादर शेविंग कर रहे हैं तो बच्चे ने देखा, फिर बाद में उसने अपने पूरे मुँह पे वो शेविंग क्रीम वगैरह लगा ली पूरे में। तो ये क्या चीज़ है, ये इसी को हम acquisition कहेंगे, अर्जन, यानी जो भी स्टिमुलस बच्चा अपने एनवायरनमेंट में आसपास देख रहा है वो उसको एक्वायर करने की कोशिश कर रहा है, उस बिहेवियर को एक्वायर करने की कोशिश कर रहा है। ये है एक acquisition का मतलब, ठीक है। इसके बाद अगर हम learning की बात करते हैं तो अगर स्किनर ने कहा है, according to Skinner, learning is a process of progressive behaviour adaptation. एक लगातार चलने वाला बिहेवियर में एक एडप्टेशन है, मतलब जो बिहेवियर में चेंज आता जाता है ना टाइम के साथ लगातार, उसको हम learning कह रहे हैं। और यहाँ पर learning में क्या होता है कि हमें अपने एफर्ट्स देने पड़ते हैं और ये कॉन्शियसली होता है। मतलब जैसे acquisition क्या था, acquisition आपका नेचुरली हो रहा था। अगर लैंग्वेज की बात करते हैं, जब बच्चा जन्म लेता है उसके बाद जैसे जैसे वो बड़ा होता जाता है, उसके परिवार में जिस तरह की भाषा प्रयोग होती है, जिस तरह का लैंग्वेज उसके एनवायरनमेंट में प्रेजेंट होता है, उस लैंग्वेज को एक्वायर कर लेता है और सीख लेता है, ठीक है। तो उसके लिए उसको कोई एफर्ट्स नहीं डालने पड़ते या उसको कोई ग्रामर की बुक्स नहीं रटानी पड़ती कि बेटा ये इसके रूल्स हैं, इसको आप ऐसे पढ़ो ऐसे बोलो, तो उसको वो चीज़ रटानी नहीं पड़ती। वो उसके एनवायरनमेंट में जैसा यूज हो रहा है वो उसको वैसा का वैसा ही एक्वायर कर लेता है। तो ये होता है acquisition. लेकिन learning में क्या है कि learning के लिए आपको एफर्ट्स देने पड़ते हैं। जैसे अगर आ, आप इंडिया में रह रहे हैं तो आप हिंदी लैंग्वेज को नॉर्मली अगर नॉर्थ स्टेट में है आप तो वहाँ पर आप हिंदी लैंग्वेज को नॉर्मली एक्वायर कर लेंगे बच्चा। वहीं अगर बच्चा अमेरिका में जन्म लेता है तो वो English लैंग्वेज को एक्वायर कर लेगा। लेकिन अगर आप एक बड़ा व्यक्ति पहले इंडिया में रहता था और फिर वो अमेरिका में जाता है तो वो एकदम से उस लैंग्वेज को एक्वायर नहीं कर सकता, उसे वहाँ की लैंग्वेज सीखनी पड़ेगी, ठीक है। तो वो होता है learning, यानी अब जब उसको वो चीज़ सीखनी पड़ रही है तो उसके लिए अपने एफर्ट्स देने पड़ रहे हैं, उस काम को वो कॉन्शियसली कर, कर रहा है, ठीक है। तो ये था learning और acquisition का एक नॉर्मल जो मीनिंग आपको समझना चाहिए। अब इसके बीच में क्या डिफरेंस है दोनों में, अब हम यहाँ पर जो डिफरेंस देखेंगे वो language learning को लेकर देखेंगे, ठीक है। अभी हमने अभी तक जो हमने बात की थी वो एक जनरल वे, वे में कर रहे थे कि what is acquisition and what is learning.
बट अब यहाँ पर जो डिफरेंस आप देखोगे वहाँ पे वो हम उसको किसके रेस्पेक्ट में कर रहे हैं, language learning के रेस्पेक्ट में। देखिए, जब acquisition की बात करते हैं तो वहाँ पर जब अगर आप कोई भाषा एक्वायर कर रहे हैं, भाषा एक्वायर कर रहा है कोई बच्चा, तो वो प्रोसेस नेचुरली होगी, होगी और सबकॉन्शियसली होगी। यानी बच्चे को उस चीज़ के लिए अपने एफर्ट्स देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी या अपने माइंड को वहाँ पर स्थिर करके एक जगह लगाना नहीं पड़ेगा कि भाई तुम्हें ये मात्रा सीखनी है और इसको ऐसे बोलना है। बच्चा अपने आप जो भी लैंग्वेज एनवायरनमेंट में यूज़ हो रही होगी उसी को वो अपने आप एक्वायर कर लेगा। तो ये एक नेचुरल प्रोसेस है जो अपने आप हो जाती है, ठीक है। लेकिन वहीं अगर आप learning कर रहे हैं, एक बड़ा व्यक्ति किसी भाषा को सीखना चाहता है तो उसके लिए कौन, वो एक कॉन्शियस प्रोसेस होगी और उसको अपने एफर्ट्स देने पड़ेंगे, एफर्ट्स आर नीडेड। लेकिन वहाँ पर क्या है, वो नेचुरल प्रोसेस है, वहाँ पर आपको एफर्ट्स लगाने की जरूरत नहीं है। और जो acquisition की जो प्रोसेस होती है वो एक अर्ली स्टेज प्रोसेस है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। acquisition क्या है, एक अर्ली स्टेज प्रोसेस है और learning जो है वो हमारी लेटर स्टेज, लेटर स्टेज प्रोसेस है, यानी बाद की स्टेजेस में learning होती है। acquisition भी एक learning का ही हिस्सा है, पर जो अगर अर्ली स्टेज पे होता है तो हम उसको acquisition नाम दे देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर acquisition में आपको किसी बुक्स, बुक्स या रूल्स की जरूरत नहीं पड़ती, बच्चा अपने आप सारी लैंग्वेजेस सीख लेता है या उसको कोई रूल्स नहीं हटाने पड़ते या उसको कोई बुक नहीं देनी पड़ती कि बेटा ऐसे बोलो, इस चीज़ को ऐसे बोलो। वो अपने आप जैसे जैसे बड़ा होता जाता है अपने एनवायरनमेंट से चीज़ों को ग्रास्प करता है और सीखता चला जाता है। बट वहीं आप अगर हिंदी भाषी क्षेत्र के निवासी हैं तो आपको English सीखने के लिए बुक्स और रूल्स की ज़रूरत पड़ेगी। आप बुक, आपको बुक्स पढ़नी पड़ेंगी, आपको उसके रूल्स को, आपको उसके ग्रामेटिकल रूल्स को जानना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, ठीक है। तो learning के लिए आपको बुक्स और रूल्स की ज़रूरत पड़ेगी। और यहाँ पर acquisition में कोई टारगेट नहीं है, मतलब अब ये जब काम कॉन्शियसली नहीं हो रहा है तो हमें पता है, हमें, हमें ये तो पता नहीं कि हम किसी प्रोसेस के दौरान कुछ चीज़ सीख रहे हैं, तो यहाँ पर हमारा कोई टारगेट सेट नहीं होता। धीरे धीरे जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाता है वो वैसे वैसे चीज़ों को एक्वायर करता जाता है। बट learning में हमारे पास एक टारगेट होता है कि हाँ भाई हमें English लैंग्वेज सीखनी है, तो ये हमारा टारगेट हो गया कि हमें English, English लैंग्वेज को सीखना है, तो उसके लिए हमें इस बुक्स की जरूरत पड़ेगी, इन रूल्स को पढ़ना पड़ेगा, इसको ऐसे करना पड़ेगा, तो वहाँ पर हमारा टारगेट सेट होता है, ठीक है। acquisition में हमारी कोई फॉर्मल, फॉर्मल टीचिंग नहीं होती, और वहीं learning की बात करें तो learning के लिए हमें फॉर्मल टीचिंग हेल्प करती है, हमें learning के लिए फॉर्मल टीचिंग को अपनाना पड़ता है। जैसे आप English की कुछ क्लासेस वगैरह लेते हैं या कोर्स वगैरह लेते हैं, या फिर आपको कोई गाइड करता है कि इसे ऐसे बोलना है या ऐसे सीखना है, तो या फिर इसे ऐसे यूज़ करना है, तो learning के लिए आपको गाइडेंस की ज़रूरत पड़ती है। acquisition अपने आप होता है, acquisition एक नॉर्मल नेचुरल प्रोसेस है, ठीक है। अब यहाँ पर जो बिगेस्ट रोल है वो है एनवायरनमेंट का, ठीक है। अगर आपको, आपको जैसा एनवायरनमेंट मिलेगा उसी हिसाब से आपका acquisition होगा और उसी हिसाब से आपका learning होगा। कैसे, देखिए, अगर बच्चा इंडिया में जन्म लेता है तो वो अपने आप इंडियन लैंग्वेज यानी हिंदी और या फिर जो भी अगर नॉर्थ स्टेट में है, जैसे हिंदी वहाँ पर नॉर्मली यूज़ होती है, तो वो उसे हिंदी का एनवायरनमेंट मिलेगा और उस, वो उस नेचुरल हिंदी एनवायरनमेंट में ही उसको अडॉप्ट कर लेगा, उसको एक्वायर कर लेगा, ठीक है। वहीं अगर वो अमेरिका में जन्म लेता तो वहाँ के एनवायरनमेंट के हिसाब से वो इंग्लिश लैंग्वेज को एक्वायर कर लेता। तो यहाँ पर एनवायरनमेंट का बिगेस्ट रोल है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। क्वेश्चंस में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि acquisition और learning में जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल है वो किस चीज़ का है। तो यहाँ पर एनवायरनमेंट का सबसे बिगेस्ट रोल है जो यहाँ पर प्ले होता है, यानी बच्चे को जैसा एनवायरनमेंट मिलेगा बच्चा उसी हिसाब से acquisition करेगा और उसी हिसाब से learning करेगा। learning के लिए भी एनवायरनमेंट हेल्पफुल है। जैसे भाई आपको बहुत लैंग्वेज रिच एनवायरनमेंट मिल गया तो आपकी learning बहुत अच्छी हो गई। जैसे अ, अगर इंग्लिश मीडियम स्कूल्स हैं जैसे, वहाँ पर तो अगर इंग्लिश मीडियम स्कूल में बच्चा जा रहा है तो वो आसानी से इंग्लिश सीख लेगा। वहीं अगर वो बच्चा हिंदी मीडियम स्कूल में है तो उसको इंग्लिश सीखनी है तो उसमें प्रॉब्लम आएगी। तो इसलिए एनवायरनमेंट learning में भी हेल्पफुल है, ठीक है। जैसा एनवायरनमेंट मिलेगा उस हिसाब से आपकी learning भी होगी, इसलिए एनवायरनमेंट जो है वो बिगेस्ट रोल प्ले करता है, ठीक है। तो ये डिफरेंस आपको बहुत ज़्यादा ध्यान में रखना है। एग्जाम में जो क्वेश्चंस मिलेंगे वो इसमें से ही मिलेंगे आपको, ठीक है। अगर आपका कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर हो गया है तो फिर हम आगे बढ़ सकते हैं, और अगर कोई डाउट है तो प्लीज़ उसे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उसके बाद अब हम देखते हैं कि Noam Chomsky का क्या कहना है या इनका क्या व्यू है language learning को लेकर। Noam Chomsky का क्या कहना है language learning को लेकर। इनके अनुसार जो बच्चा होता है उस, उसमें एक इनेट कैपेबिलिटी होती है लैंग्वेज को सीखने की, ठीक है। बच्चे के अंदर एक इनेट कैपेसिटी होती है, जन्मजात कैपेसिटी, इनेट कैपेसिटी कैपेसिटी या इनेट एबिलिटी होती है, जन्मजात एबिलिटी। बच्चा जब जन्म लेता है तो वो जन्म से ही चीज़ों को एक्वायर करना शुरू कर देता है, धीरे-धीरे उस लैंग्वेज को जो उसके सराउंडिंग में बोली जा रही है उसे सीखने लग जाता है, ठीक है। तो ऐसा कौन कहते हैं? ऐसा Noam Chomsky कहते हैं कि बच्चा जो है एक जन्मजात एबिलिटी के साथ जन्म लेता है, जो जिसे क्या कहते हैं, जिसे कहते हैं एलएडी। Noam Chomsky के अनुसार बच्चे के दिमाग में एक ऐसा डिवाइस होता है जिसको हम कहते हैं language acquisition डिवाइस। हम नहीं, मतलब Noam Chomsky, जिसे जिसे Noam Chomsky ने क्या नाम दिया है, language acquisition डिवाइस। ये एक हाइपोथेटिकल डिवाइस है, यानी ये असल में ऐसा कुछ नहीं है कि आपके दिमाग में भाई कोई मशीन डली हुई है, पर Noam Chomsky का ऐसा कहना है कि हमारे दिमाग में एक ऐसी हाइपोथेटिकल डिवाइस होती है जो हमें लैंग्वेज को एक्वायर करने में हेल्प करती है, जिसको क्या कहते हैं, language acquisition device, language acquisition device LAD, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे बहुत ज्यादा ध्यान से पढ़िएगा, इसे इग्नोर बिल्कुल मत कीजिएगा, ठीक है।
एलएडी। तो इनका ये भी कहना है जो ये language acquisition डिवाइस होता है ये पाँच साल तक सबसे ज़्यादा एक्टिवेट होता है। आपने देखा होगा कोई छोटा सा बच्चा है, आ, इंडिया में भले ही उसने जन्म लिया, लेकिन आप अगर उसे दो साल की उम्र में अमेरिका लेके चले गए तो वो बहुत आसानी से, बहुत जल्दी से इंग्लिश बोलना सीख जाएगा, क्योंकि वहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज उसके एनवायरनमेंट में यूज़ हो रही है। और ये जो टाइम है वो क्रिटिकल पीरियड है लैंग्वेज सीखने का, क्रूशियल पीरियड है, ठीक है। तो यहाँ पर एट दिस स्टेज वो बहुत इजीली चीज़ों को एक्वायर कर लेगा और उस जो भी लैंग्वेज वहाँ पे यूज़ हो रही होगी उसको आ, सीख जाएगा, ठीक है। वहीं अगर वो इंडिया में ही रहता तो इंग्लिश हिंदी लैंग्वेज को बहुत आसानी से एक्वायर कर लेता। तो जब तक अगर पाँच साल की उम्र तक ये जो है बहुत ज़्यादा एक्टिवेट रहता है ये डिवाइस, और उसके बाद की ए, एज में धीरे धीरे वीकेन हो, होने लग जाता है, कमज़ोर पड़ जाता है। इसीलिए जब कोई बड़ा व्यक्ति, जैसे आप अगर बीस साल से इंडिया में रह रहे थे और आपको अचानक अमेरिका भेज दिया गया, तो आपको वहाँ पर दिक्कत आएगी लैंग्वेज को सीखने में, ठीक है। आप लैंग्वेज को उतनी जल्दी एक्वायर नहीं कर पाएंगे जितना कि आपका पाँच साल का बेटा एक्वायर कर लेगा या आपका दो साल का बेटा जितनी जल्दी एक्वायर कर लेगा। तो आप ये बात समझ गए होंगे कि जो एलएडी डिवाइस है, जो language acquisition डिवाइस है, वो इफेक्टिव कितने टाइम तक होता है, फाइव ईयर तक वो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होता है, उसके बाद वो वीकेन हो जाता है, ठीक है। अब जो ये चीज़ हम पहले session में भी डिस्कस कर चुके हैं कि जो language learning है वो कौन से पार्ट में है ब्रेन के, लेफ्ट पार्ट में, ठीक है। जो ब्रेन का लेफ्ट पार्ट होता है वो इस चीज़ के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है language learning के लिए, और जो राइट पार्ट होता है वो किस लिए होता है, क्रिएटिविटी के लिए। और एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, जो language learning का क्रिटिकल पीरियड है, या सबसे ज़्यादा कहें कि language learning कौन से पीरियड में सबसे ज़्यादा फास्ट होती है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो आप क्या कहेंगे, दो से छः वर्ष अर्ली चाइल्डहुड, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है PYQs में भी, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक, ये मतलब जितने भी पॉइंट मैंने आपको यहाँ पर बताए हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ये आपको बिल्कुल भी भूलना नहीं है, इसे बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना, ठीक है। अगर आपसे पूछता है language learning के लिए क्रिटिकल पीरियड कौन सा है तो आप क्या कहेंगे, अर्ली चाइल्डहुड, दो से छः वर्ष, आंख बंद करके आपको इस ऑप्शन को टिक करना है, ठीक है। तो ये व्यूज थे Noam Chomsky के language learning को लेकर। अब बात कर लेते हैं हम universal grammar के बारे में कि universal grammar क्या चीज़ है। ये universal grammar का जो कॉन्सेप्ट है ये भी हमें Noam Chomsky ने ही दिया था। Noam Chomsky ने ही इस universal grammar के जो कॉन्सेप्ट है उसको उठाया था। इनका ये कहना था कि जो ह्यूमन का ब्रेन होता है, जो ह्यूमंस का ब्रेन होता है, वो एक ग्रामर को अपने एक ग्रामर की आप, आप ये समझ लो एक मेंटल ग्रामर, एक किताब जो है आप अपने दिमाग में पहले से फिट रहती है उसके दिमाग में, ऐसा कहना है Noam Chomsky का। और वो जो दिमाग आपके और जो वो किताब आपके दिमाग में फिक्स है ग्रामर की, उसको इन्होंने universal grammar कहा है और जो हमें लैंग्वेज को एक्वायर करने में हेल्प करती है। समझ गए, एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तो चलिए अब कुछ PYQs देख लेते हैं। मैं, मैं आपको शुरुआत से ही कहता आ रहा हूँ कि PYQ की क्या वैल्यू है। PYQs जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। तो चलिए कुछ हम P, PYQs को देख लेते हैं, ठीक है। जैसे ये पहला क्वेश्चन है आपके सामने, which of the following statement clearly defines learning. इसमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो ये डिफाइन करती है, वो डिफाइन करती है learning को, यानी learning के प्रोसेस को कौन सी इसमें से बात डिफाइन करती है। क्या है पहला, learning is both process and product, learning is a continuous process, learning is a process of change in behaviour, या फिर all of the above. Learning जो है वो एक प्रोसेस भी है और प्रोडक्ट भी है ये, और ये आपका जो लाइफ टाइम चलती भी रहती है। learning आप मतलब बचपन से ही प्रोसेस शुरू हो जाती है और learning की जो ये प्रोसेस है लगातार चलती ही रहती है आपकी लाइफ टाइम। और ऑल्सो ये जो है हमारे बिहेवियर में भी चेंज है। तो इसका ऑप्शन करेक्ट क्या होना चाहिए, fourth option all of the above, ठीक है। यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस हैं ये सारे के सारे क्वेश्चंस जो हम अभी प्रैक्टिस कर रहे हैं ये सारे PYQs हैं और इनके आंसर्स जो हैं वो भी वेरीफाइड आंसर्स हैं, मतलब जो आपके आंसर शीट में गिवन है सीबीएसई के द्वारा, हम उन्हीं आंसर्स को यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आपको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the most critical period of acquisition and development of language. Acquisition और डेवलपमेंट ऑफ लैंग्वेज के लिए सबसे ज़्यादा क्रिटिकल पीरियड कौन सा होता है? ये चीज़ हम अभी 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 हमने डिस्कस की थी। अर्ली चाइल्डहुड, आंख बंद करके आपको इस पर टिक लगाना है, दो से छः वर्ष अर्ली चाइल्डहुड, ठीक है। जब भी आपको पूछेगा कि learning language development की बात करें या फिर acquisition की बात करता है, तो आपको आंख बंद करके क्या कहना है कि भाई language development कौन सी स्टेज में सबसे ज्यादा होगी, अर्ली चाइल्डहुड में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर अब बात हो रही है स्किनर की, कि स्किनर के अनुसार भाषा भाषा क्या है। तो एक बात आप ध्यान रखिएगा कि स्किनर ने हमेशा इमिटेशन पे बात की है, यानी स्किनर के अनुसार जब भी बच्चा कोई लैंग्वेज सीखेगा तो वो कैसे सीखेगा, इमिटेशन के थ्रू। इमिटेशन का मतलब होता है अनुकरण करना, यानी आप कह सकते हैं नकल करना या देख कर सीखना, ठीक है। भाषा अनुकरण के द्वारा सीखी जाती है, स्किनर का ये कहना है। भाषा आ, बाकी के पॉइंट्स आप अपने आप देख लेना। स्किनर का जब भी नाम आए तो आपको क्या ध्यान में रखना है, इमिटेशन, यानी जो लैंग्वेज है कैसे सीखी जाएगी, अनुकरण के द्वारा या इमिटेशन के द्वारा। उसके बाद आगे क्वेश्चंस देखते हैं। Which of the following statement about learning is correct from a constructivist perspective. इससे पहले वाली जो वीडियो थी उसमें भी हमने कंस्ट्रक्टिविस्ट पर्सपेक्टिव को डिस्कस किया था। अगेन मैं आपको बता दूं कि जब भी कंस्ट्रक्टिविस्ट पर्सपेक्टिव की बात होगी, जब भी जिस भी क्वेश्चन में, तो आपको पहले तो क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है। उसके बाद जब भी अगर कंस्ट्रक्टिविस्ट की बात होती है तो इसका मतलब वहां पर बच्चे की एक्टिव पार्टिसिपेशन होगी, बच्चा नॉलेज को कंस्ट्रक्ट कर रहा होगा, बच्चा उसमें पूरी तरह से भागीदार होगा और मीनिंग मेकिंग पर फोकस किया जाएगा, ठीक है। तो जब भी कंस्ट्रक्टिविस्ट पर्सपेक्टिव की बात होगी तो आपको तीन बातें बिल्कुल ध्यान में रखनी है। क्या कि इसमें मीनिंग मेकिंग पे फोकस किया जाएगा, मतलब बच्चा जो भी सीख रहा होगा उसकी मीनिंग पर ध्यान दिया जाएगा। मतलब बच्चे को सिर्फ ये नहीं कि आपने उसे रटा दिया कुछ बता दिया, उसकी मीनिंग उसे समझ में आनी चाहिए, उसका जो भी नॉलेज आप उसे दे रहे हैं वो उसकी मीनिंग उसको क्लियर होनी चाहिए। दूसरी क्या चीज़, यहाँ पर बच्चे की एक्टिव पार्टिसिपेशन होगी, यानी बच्चा सिर्फ एक मूर्ति की तरह नहीं बैठा होगा, या यहाँ पर बच्चे का एक्टिव पार्टिसिपेशन होगा, मतलब वो एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहा होगा लर्निंग में, ठीक है। और तीसरी चीज क्या, यहाँ पर बच्चा नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करेगा, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन ऑफ नॉलेज पर फोकस किया जाता है। तो कंस्ट्रक्टिविस्ट के लिए आपको ये तीन चार पॉइंट ध्यान में रखने हैं। तो आंख बंद करके जो सा भी पॉइंट ये कहे कि यहाँ पर नॉलेज की कंस्ट्रक्शन होगी या बच्चे का एक्टिव पार्टिसिपेशन है, तो आप उस ऑप्शन को टिक लगा दोगे आंख बंद करके। Learning is a process of construction of knowledge by active engagement, ठीक है। अब यहाँ पर मैं बार बार आंख बंद करके कह रहा हूँ तो इसका मतलब ये नहीं कि आप क्वेश्चंस को पढ़ेंगे नहीं, क्वेश्चंस को आपको बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है। क्वेश्चन पढ़ने में ही कई बार बच्चे गलती कर जाते हैं, तो ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंटर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in the multilingual classroom learners can interact. यहाँ पर एक और कॉन्सेप्ट आता है multilingual classroom, इसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे और ज्यादा कि multilingual classroom है क्या या फिर multilingualism क्या है। बट यहाँ पर आपको एक चीज ध्यान रखनी है, जब भी multilingualism की बात होती है या multilingual classroom की बात होती है तो वहां पर एक तो मदर टंग को बढ़ावा दिया जाएगा, ठीक है, क्लासरूम में मदर टंग का यूज उसको बढ़ावा दिया जाएगा। बच्चों को अपनी लैंग्वेज यूज करनी होगी, उनकी जो भी मदर टंग है या जो भी लैंग्वेज बच्चे यूज करते हैं उसको बढ़ावा दिया जाएगा, ना कि किसी और लैंग्वेज को। तो बस ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। तो बाकी के ऑप्शंस आप उसी हिसाब से चेक कर लोगे। जैसे पहला ऑप्शन क्या है, इन द कह रहा है कि in multilingual classroom learner can interact. Learners जो हैं वो एक multilingual classroom में कैसे इंटरेक्ट कर सकते हैं, उस लैंग्वेज में जो उनको बताई गई हो स्कूल की तरफ से, या फिर वो लैंग्वेज जो उनकी अपनी लैंग्वेज हो, या फिर वो लैंग्वेज जो लैंग्वेज फार्मूला में बताई गई है, थ्री लैंग्वेज फार्मूला में बताई गई है, या फिर ऐसी लैंग्वेज जिसमें टीचर फैमिलियर हो। तो आप इसका ऑप्शन आप क्या कहेंगे कि उनको अपनी लैंग्वेज यूज करनी है, बच्चों को अपनी लैंग्वेज यूज करने देना है, ठीक है। यही होता है multilingual classroom का कॉन्सेप्ट कि बच्चे वहां पर अपनी लैंग्वेज यूज करेंगे, अपनी मदर टंग को यूज करेंगे, उसको बढ़ावा देंगे, ठीक है। इससे उनकी जो लर्निंग होगी वो ज्यादा बेहतर होगी। यही हमारा एनसीएफ भी कहता है, ठीक है।
Which of the following statement regarding children and their learning is correct? बच्चों की, बच्चों के और उनकी learning के लिए कौन सी स्टेटमेंट इसमें सही है? Children have to be rewarded and punished to make them motivated for learning. देखिए यहाँ पर पनिशमेंट की बात हो रही है, तो ये ध्यान रखना है कि बच्चों को पनिशमेंट तो हमें देनी ही नहीं है, ठीक है। पनिशमेंट देने से उनका जो मोटिवेशन है वो डाउन होगा learning के लिए, इसलिए पनिशमेंट की अगर बात होती है कहीं तो आप उसको नकार देंगे। उसके बाद है all students are naturally motivated to learn and are capable of learning. यहाँ पर कहा गया है कि सारे जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो सारे बच्चे होते हैं, वो सभी कैपेबल हैं learning के लिए। यहाँ पर कोई भी कमतर नहीं है, किसी भी बच्चे को कमतर नहीं कहा गया, सभी को कैपेबल बताया गया है learning के लिए। थर्ड क्या है option, children's motivation to learn and their capability to learn is predetermined by heredity only. यहाँ पर कहा गया है कि जो बच्चों की सीखने की जो क्षमता है वो किससे डिटरमाइन होती है, हेरिडिटी से। तो ऐसा है क्या भाई, आपका अगर माता पिता ही आपके अगर पढ़ने में अच्छे हैं तभी बच्चा पढ़ने में अच्छा हुआ? बिल्कुल नहीं। ऐसा भी हमें देखने को मिलता है कि अगर हम बच्चे पे काम करें, उसको और ज़्यादा एनवायरनमेंट अच्छा दें, तो वहाँ पे एनवायरनमेंट का भी रोल आ जाता है और बच्चा अच्छा कर सकता है अगर माँ बाप पढ़े लिखे ना हो फिर भी। ये एग्जाम्पल आपने बहुत देखा होगा कि माँ बाप पढ़े लिखे नहीं है फिर भी बच्चा बहुत अच्छा पढ़ लिख रहा है, तो यहाँ पर हेरिडिटी का रोल नहीं है, तो ये भी ऑप्शन गलत है और इसे भी हम नकार चुके हैं। ये चीज़ सही लग रही है कि हाँ भाई कैपेबल है। उसके बाद क्या है, children socio economic background determines and limits their motivation and learning capability. तो ये बात भी कुछ कुछ सही है कि जो उनका सामाजिक और इकोनॉमिक स्थिति होती है वो आ, हमारी जो learning है उसको, बच्चे की जो learning है उसको लिमिट करती है, उसको बाधित करती है। ये बात भी सही है, पर यहाँ पर जो सबसे करेक्ट बात है वो क्या है, जब भी बच्चे की कैपेसिटी और learning की बात आती है तो आपको एक बात हमेशा ध्यान रखनी है, ये एक बात हमेशा मान कर चलनी है कि हर एक बच्चा जो है वो कैपेबल है, हर एक बच्चा जो है कर सकता है, सीख सकता है, ठीक है, उन्हें किसी भी तरह से कमतर नहीं आंकना। तो इस तरह का अगर कोई ऑप्शन आता है तो हमेशा आपको ऐसे ऑप्शंस के साथ ही जाना है जहां पर बच्चे को बेहतर माना जाए, बच्चे को अच्छा माना जाए, ठीक है। तो इसलिए सेकंड ऑप्शन आपका यहाँ पर सही होगा कि जो ऑल स्टूडेंट्स हैं वो सभी के सभी कैपेबल हैं learning के लिए। यहाँ पर अगेन एक क्वेश्चन है, in a constructivist frame learning is. अभी मैंने आपको समझाया कि कंस्ट्रक्टिविस्ट फ्रेम क्या है, ठीक है, इससे पहले ही मैंने आपको समझाया था। तो ये देखिए second option, active and social in its character. बाकी के ऑप्शंस भी आपको पढ़ने हैं, passive and individualistic, the process of acquisition of knowledge, change in behaviour, सब कुछ चलता है। लेकिन जो तीन पॉइंट मैंने अभी आपको डिस्कस किए हैं आपको उसके साथ ही जाना है कंस्ट्रक्टिविस्ट फ्रेम के लिए, ठीक है। जब भी कंस्ट्रक्टिविस्ट फ्रेम करेगा तो मतलब construction of knowledge, active participation of knowledge, active participation of child और मीन मीनिंग मेकिंग, ठीक है। ये तीन, तीन चार पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं। तो इसका ऑप्शन क्या होगा, सेकंड ऑप्शन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, learning is, learning क्या है? Everything we know is learn, या फिर a relatively permanent influence on behaviour, knowledge and skill, directly observable and measurable, या limited to particular age level. Learning क्या किसी पर्टिकुलर एज लेवल, लेवल तक लिमिटेड होती है? बिल्कुल नहीं। Everything we know is learn, क्या जो कुछ भी हमें पता है वो सब कुछ learning है? ऐसा भी हम नहीं कह सकते। डायरेक्टली ऑब्जर्वेबल, learning क्या डायरेक्टली ऑब्जर्वेबल होती है? भाई आपने कुछ सीखा या आपकी जो, अ, मतलब learning बहुत सारी तरह की आपकी, अ, अलग-अलग चीजें जो learning है, तो उसको डायरेक्टली ऑब्जर्व या मेजर नहीं किया जा सकता, तो ये ऑप्शन भी गलत होगा। learning क्या है? जो आपके बिहेवियर, बिहेवियर या फिर आपके नॉलेज या फिर आपके स्किल्स को इन्फ्लुएंस करता है, ठीक है। learning क्या है? जो आपके बिहेवियर, नॉलेज या फिर स्किल्स को इन्फ्लुएंस करता है, तो इसलिए सेकंड ऑप्शन आपका सही है। यहाँ पर क्वेश्चंस में ऐसा हो सकता है कि, अ, कई बार ऑप्शंस, देखिए क्वेश्चन, किसी भी क्वेश्चन का जो आंसर है वो कब डिटरमाइन होता है उसके ऑप्शंस के थ्रू, कि कैसे ऑप्शंस दिए हुए हैं और उसमें से बेस्ट ऑप्शन कौन सा है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है कि भाई जो चीजें बताई जा रही हैं कॉन्सेप्ट से रिलेटेड वो तो आपको माइंड में रखना ही रखना है, लेकिन जब आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे तो क्या ऑप्शंस दिए हुए हैं उसके हिसाब से आपको आंसर करना होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which one of the following is the most suitable to improve, to improve learning? Teacher should facilitate children to interact with each other on real life situation. इसमें से कौन सा जो, अ, सिचुएशन है वो learning को इम्प्रूव करेगा? तो फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है कि, अ, रियल लाइफ सिचुएशन पर अगर इंटरेक्ट करेंगे बच्चे। दूसरा कह रहा है कि अगर रेगुलर असेसमेंट ले लो भाई। तीसरा कह रहा है teacher should explain the content using different example, teacher को अलग-अलग एग्जाम्पल लेके कंटेंट को एक्सप्लेन करना चाहिए। या फिर all type of learning material should be available in their class. अब देखिए learning की जो प्रोसेस है, मैंने आपको पहले भी ये चीज बता रखी है कि वो सबसे बेहतर कब होगी। आपके पास सारे रिसोर्सेज हैं, सब कुछ है, पर learning सबसे बेहतर कब होगी? रियल लाइफ सिचुएशन में। तो ये आपको हमेशा ध्यान रखना है कि learning जो है वो सबसे ज्यादा बेहतर तब होगी जब आपके सराउंडिंग से कनेक्टेड होगी, आपके एनवायरनमेंट से कनेक्टेड होगी, आपके रियल लाइफ से कनेक्टेड होगी। और यही बात हमारा एनसीएफ 2005 भी कहता है, इसी पर वो भी बल देता है। तो ठीक है, learning के लिए सबसे बेस्ट बात क्या है कि आपकी अपनी सराउंडिंग हो, आपका रियल लाइफ सिचुएशन हो। तो इसलिए जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए तो आप किसके साथ जाना प्रेफर करेंगे? रियल लाइफ सिचुएशन के साथ करेंगे, क्योंकि अगर चीजें उसकी बच्चे से रिलेटेड, उसकी लाइफ से रिलेटेड डिस्कस हो रही होंगी तो वो उसको ज्यादा बेहतर तरीके से समझेगा, उसमें इंटरेस्ट लेगा और उस चीज को ज्यादा अच्छे से सीख पाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following is not a characteristics of learning. इस, इसमें से देखिए एक बात ध्यान रखनी है, जब भी ऐसा क्वेश्चन आए जिसमें नॉट यूज हुआ है तो उस क्वेश्चन के टाइम पे आपको अपने कान खड़े कर लेने हैं, ठीक है। उस क्वेश्चन को आपको बहुत ध्यान से समझना है, क्योंकि नॉट वाले क्वेश्चन में बच्चे अक्सर गलती कर देते हैं, अच्छे अच्छों की गलती हो जाती है, क्योंकि वहाँ पर मीनिंग को आप अलग तरीके से ले, ले चले जाते हैं और आप उसको ढंग से समझ नहीं पाते। तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following is not a characteristics of learning. इसमें से learning की कैरेक्टरिस्टिक्स कौन सी नहीं है। Learning is directly observe. Learning क्या डायरेक्टली ऑब्जर्व हो जाती है? अभी हमने पहले भी डिस्कस किया कि learning को हम डायरेक्टली ऑब्जर्व नहीं कर सकते, तो ये जो है learning की कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है। तो इसका ऑप्शन क्या हो गया, learning इज डायरेक्ट, ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक नहीं है कि learning जो है वो डायरेक्टली ऑब्जर्व होती है। बाकी के आप देख ही रहे हैं कि चेंज इन बिहेवियर होता है learning, और learning क्या है वो ग्रोथ होती है ऑर्गेनिज्म की, और कई बार learning जो है गोल डायरेक्ट, learning जो है वो एक गोल डायरेक्टेड प्रोसेस भी है। अभी जैसे हमने डिस्कस किया था कि अगर आपको English लैंग्वेज सीखनी है तो आपका टारगेट है कि आपको English लैंग्वेज सीखनी है, ठीक है। तो ये एक गोल डायरेक्टेड प्रोसेस हो गई। तो learning जो है वो डायरेक्टली ऑब्जर्व नहीं होती है, इसका आंसर ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, according to Chomsky an innate capacity to acquire language. अभी देखिए हमने चॉम्स्की के बारे में बात की थी, अब यहाँ पे चॉम्स्की का क्वेश्चन आ गया। ये कह रहे हैं कि चॉम्स्की के अनुसार एक इनेट कैपेसिटी होती है लैंग्वेज को एक्वायर करने के लिए जो ह्यूमन के बायोलॉजिकल इनहेरिटेंस में, मतलब उनके बायोलॉजिकल कंस्ट्रक्ट में पाई जाती है, ठीक है। तो उस कैपेसिटी को चॉम्स्की ने क्या नाम दिया था, उस इनेट कैपेसिटी को चॉम्स्की ने क्या नाम दिया था जो लैंग्वेज को एक्वायर करने में हेल्प करती है, क्या, आ, क्या नाम दिया था आपको याद होगा, एल ए डी। क्या फुल फॉर्म थी एल ए डी की, अभी हमने डिस्कस किया था, language acquisition device. Second option language acquisition device, ठीक है। इसको बिल्कुल ध्यान में रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको देखने को मिल ही सकता है बिल्कुल बिल्कुल। तो ये था इसका आंसर। तो इतने क्वेश्चंस आज हमने डिस्कस किए, सेशन थोड़ा लंबा हो, हो जरूर हो गया है, पर इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर हुई हैं। ये टॉपिक खुद में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है acquisition एंड learning, और आपके एग्जाम बहुत ज़्यादा पास आ चुके हैं, तो आपको चीज़ों को बहुत बारीकी बारीकी से समझने और जानने की कोशिश करनी है और मेहनत करते जाना है ताकि आप सभी साथ में सीटेट क्रैक कर सकें, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतनी बात करेंगे, नेक्स्ट सेशन में आगे के टॉपिक्स को हम डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए, bye bye, have a good day. और एक बात और कि ये जो पूरा का पूरा नोट्स है वो मैं आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, ठीक है। और वीडियो को लाइक और शेयर तो आपने कर ही दिया होगा अब तक, लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ इस मेहनत के लिए थोड़ी सी मेहनत आप भी कीजिए और लाइक कर दीजिए। और जिस जो भी इस चीज़ के लिए नीडी हो, जो भी सीटेट का एग्जाम देने वाले हों, उनको शेयर ज़रूर कीजिएगा वीडियो। और अगर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह की मेहनत हम, हम लगातार करते रहने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए इसके साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a good day.